आज दोजार चॉबीस की परिख्ष़ पर चर्चा होने वाली बात यूं तो प्रिधान मंत्री नरेंदर मोधी ने आज चात्रों से परिख्ष़ पर चर्चा की और उन्हें मंत्र दिया लेकिन परिक्षार्थियों के लिए जो गुरुमंत्र प्रधानमंत्रि नर्यंद्र मोधी ने दिया उसे सुनकर लगेगा कि विपक्ष के लिए भी ये नसियत है जैसे मुद्दा है अनिर्णे का असमंजस्का इसी भी हालत में हमें निर्णायक होना ही चाहिए और एक बार निर्णायक होने की आदत लग जाती है ना फिर कंफिजन नहीं रहता है जो लोग कि रेस्टरॉंट के डाइनिंग टेबल पर दिजने नहीं कर पाते हैं वो कभी रेस्टरॉंट का या खाने का आनन्द नहीं ले सकते हैं आपको दिनना एक बनना पड़ता है अगर आपके मां आपको डेली सुबह पूशे आज क्या खाओगे और आपके सामने पचास वाई के वाराइटी बोल दें आप क्या करोगे गुम फिर करके आजाओगे रोज खाते हो और महीं बढ़ा के खड़े हो जाओगे कि मैं समझता हूँ कि हमें आजर ढनीरी हैं निरनाएक बले लेने से पहले पचास वूचीजों हम बारी किसी पूछे लेकिन उसके बार हम मिनराएक बने और इसलिए confusion किसी भी हालत में आप किसी के विली अच्छा नहीं है और मिरना एकता और खराब होती है और उसमें बाहरा ना चाहिए तो विपक्ष में जब ममता बैनेर जी ने कह दिया कि हम अखेले चुनाव रणेंगे निती इश्कुमार अलग ही हो चुके हैं तब दोजार चौबीस के परिक्षा में नरेंदर मोदी ने अपनी तैयारी तो बता दे चात्रों की क्लास जो आज प्रधान मंतरी नरेंदर मोद दिन ली है उसमें ही कहा है कि मोदी के यहां निराश्या के दरवाजे हमेशा बंद रहते हैं तो फिर सिवाए पोजिटिविटी कुछ आता ही नहीं है और मेरे यहां निराश्या के सारे दरवाजे बंद है कोई कोना वी एक ठोटी खिड़की भी मेने खुली नहीं रखिये कि निराश्या महां से घूज जाए और मैं आपने कभी देखा होगा मैं कभी मैं रोता बैड़ता नहीं हूं जी पता नहीं क्या होगा वो हमारे साथ आएगा खरी आएगा वो हमसे भीड़ जाएंगा अरे लक्ष के विशे में निर्णय की दुविधा ये समस्या विपक्ष की इंडिया गड़ बंधर में दिखाई देती है तब बच्चों को संदेश देते प्रधान मंत्री ने ये भी साफ कर दिया कि निर्णय के पसुपेश का सामना कैसे गया जाता है कि जब कोई डीजी स्वांत नहीं होता है कि खुद के लिए कुछ करना प्ताय होता है तो निर्णव में कभी भी दुविधा प्रदानी होती है और वो एक बहुत बड़ी अमानत मेरे पांस है कि मेरा क्या मुझे क्या कि इससे मेरा कोई लेना देना नहीं है कि सिर्वार सिर्फ देश के लिए करना और आपके लिए करना ताकि आपके माता पिता को जिन मुसीबत्वां से गुजरना पड़ा मैंने चाहता हूं कि उन मुसीबत्वा से आपको गुजरना पड़ा अ हम आप भेश बना करदेना है दोस्ते की आपके भावी पीड़ी को भी आपके संता-णियों को भी कि हम ऐसे देश के अंदर और पूरी तरह खिल सकते हैं अपना सामर्द दिखा सकते हैं और यह हमारा सामोहिक संकल्प होना चाहिए और पड़ा मिलता है और इसलिए साथ यह जीवन में पॉजिटिव धिंकिंग की बहुत बड़ी ताकत होती है बुरी सी बुरी चीज में भी पॉजिटिव देखा जा सकता उसको हमने देखना चाहिए इंडिया गडवंधन की तरफ से जब प्रधान मंत्री नेरेंदर मोधी को चुनाते देने की बात होती है तो परिक्षा पे चर्चा के दारान प्रधान मंत्री ने दोजार चौबीस की परिक्षा के हर चुनाती के लिए खुद को भी तयार हैं ये बता दिया है कि मेरी प्रकृति है और जो मुझे काफी कुपकारक लगी है कि मैं हर चुनोती को चुनोती देता हूँ कि चुनोती जाएगी स्थित्यार सुदर जाएगी इसकी प्रतिक्षा करते हुए मैं सोया नहीं रहता हूँ और उसके काण मुझे नया नया स्थिखने को मिलता है हर परिश्थित्य को हैंडल करने का नया तरीका नए प्रवग नियू नई स्ट्राटिजी इवाल करने का सहज मेरा एक मेरी वीधा मेरा अपना विकास होता जाता है